बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट, आज के लेक्चर में आ, मैं आपसे डिस्कस करूंगा नोट्स। हम जो डिस्कस कर रहे थे चैप्टर नंबर फाइव के, उन नोट्स में हमने डिफरेंट टॉपिक्स डिस्कस किए हैं। आ, आज हम बुक से रिलेट करेंगे। आपकी जो स्टडी टेक्स्ट है, स्टडी टेक्स्ट का जो चैप्टर नंबर फाइव है, उस चैप्टर नंबर फाइव के कौन कौन से एरियाज़ हम डिस्कस कर चुके हुए हैं नोट्स के थ्रू। तो पहले हम उसका ओवरव्यू ले लेंगे। आप अपने सामने ये बुक रखिएगा, हार्ड फॉर्म में जो आपके पास बुक है वो सामने रखें। मैं आपको मार्क करवाता जाऊंगा कि ये हेडिंग हम नोट्स के थ्रू कर चुके हैं, आप उसे टिक कर लीजिएगा। उसके अलावा बाकी जो हेडिंग्स, बाकी जो टॉपिक्स बच जाएंगे वो इंशाल्लाह हम बुक से ही उसको डिस्कस करेंगे। <coughs> तो ये चैप्टर फाइव का मेन पेज, जो फर्स्ट पेज है वो आपके सामने, इसको मैं स्क्रॉल कर रहा हूँ डाउन। इसमें सबसे पहले वाली हेडिंग पे आते हैं, that is entering, formatting, editing data, और इसमें डिफरेंट आगे सब कैटेगरीज हैं इसकी। तो सबसे पहले यहाँ पे आते हैं एंटरिंग डाटा। ये वाला टॉपिक हम चैप्टर नंबर फाइव का ये वाला टॉपिक हम डिस्कस कर चुके हुए हैं नोट्स के थ्रू, डाटा को एंटर करने की डिफरेंट टेक्निक्स। और इससे पहले हमने जो डिस्कस किया था चैप्टर नंबर फाइव में, सबसे पहले जो डिस्कस डिस्कशन थी हमारी वो सिलेक्शन टेक्निक्स थी कि आपने डिफरेंट सेल्स को, कॉलम्स को, रोज रोज़ को और शीट्स को कैसे सेलेक्ट करना है, एक या एक से ज़्यादा को। तो उसके बाद फिर हमने डाटा को एंटर करने की डिफरेंट टेक्निक्स डिस्कस की थी। आ, ये सबसे पहले ये आपके सामने है एंटरिंग डाटा, ये हमने डिस्कस कर लिया हुआ वहाँ पे, entering data manually in worksheets. फिर उसके बाद आपने टाइम और डेट किस तरीके से एंटर करना है, ये आपको यहाँ पे नज़र आ रहा होगा, ये देखिएगा। To enter to enter a date और अ टाइम, इसकी भी टेक्निक्स हम डिस्कस कर चुके हुए हैं। इसे भी आप टिक कर लें, इसके साथ मार्क कर लें कि ये नोट्स के थ्रू हम डिस्कस कर चुके हैं डिटेल के साथ। Next topic, enter same data on several worksheets at the same time. ये टॉपिक भी हमने डिस्कस किया कि एक वक्त में आप ज़्यादा शीट्स को सिलेक्ट करके एक शीट पे ही काम करेंगे तो वो काम सारी शीट्स पे हो रहा होगा, जिसे हम ग्रुपिंग ऑफ शीट्स भी कहते हैं। <coughs> ये भी हमने डिटेल से डिस्कस किया था। उसके बाद next, control D, control R की शॉर्टकट्स। ये शॉर्टकट्स हमने डिस्कस की थी जब हमने फिल की ऑप्शन को डिस्कस किया था कि आप एक सेल के कंटेंट्स को डाउनवर्ड फिल करना चाह रहे हैं, डाउनवर्ड नीचे एक सेल में या मल्टीपल सेल्स में आप कॉपी करना चाह रहे हैं या राइट साइड पे करना चाह रहे हैं, तो उसके लिए डाउनवर्ड जो है शॉर्टकट की कंट्रोल डी है और राइट साइड पे कॉपी करने के लिए कंट्रोल are है। हमने अपवर्ड और लेफ्ट साइड पे कॉपी करना भी लर्न किया था और इससे एसोसिएटेड होम टैब में जो फिल की ऑप्शन है उसे भी डिस्कस किया, किया था नोट्स के थ्रू। नेक्स्ट एरिया की तरफ चलते हैं।
Wrap text in a cell, wrap text in a cell ये भी हमने डिस्कस किया था कि एक सेल के अंदर अगर लेंथी टेक्स्ट है तो आप चाहते हैं कि उसी सेल के अंदर नज़र आए, कॉलम की विड्थ को एडजस्ट ना करना पड़े, रो की हाइट बेशक ज़्यादा हो जाए, तो आप उसे रैप कर सकते हैं। रैप की ऑप्शन हमने डिस्कस की थी जो कि होम टैब में है। चेंज द फॉन्ट, ये लास्ट लेक्चर में हम यही डिस्कस कर रहे थे कि होम टैब में ये जो फॉन्ट का ग्रुप है ये आपके सामने बना हुआ नज़र आ रहा है। <coughs> इसमें फॉन्ट को चेंज करने की जो डिफरेंट ऑप्शन है वो आप यूज़ कर सकते हैं। Enter a series of date such as days, months और प्रोग्रेसिव नंबर्स, तो इसे हमने डिस्कस किया था। एक्सेल के अंदर फिल सीरीज़ के नाम से एक ऑप्शन है। माउस के ज़रिए से आप स्टार्टिंग सेल, सेल को एक या दो को सिलेक्ट कर लेते हैं, फिर उसके बाद राइट लोअर कॉर्नर पे जो फिल हैंडल होता है उसे ड्रैग करने से एक्सेल उस सीरीज़ को फिल कर देता है, आगे कंटिन्यू कर देता है। इसमें डिफरेंट टेक्निक्स और इससे एसोसिएटेड डिफरेंट जो ऑप्शंस थी वो हमने डिटेल के साथ डिस्कस की थी और नोट्स में ये चीज़ ज़्यादा डिटेल के साथ लिखी हुई है। यहाँ सिर्फ थोड़ा सा डिस्कशन है इसका, ये सिर्फ एक पैराग्राफ यहाँ से लेके और यहाँ तक आपको जो नज़र आ रहा है यहाँ तक दो चार लाइन में एक्सप्लेन करने की कोशिश की गई है। नोट्स में ज़रा डिटेल है। नेक्स्ट है insert a line break in a cell. Cell में आपने लाइन ब्रेक इंसर्ट करनी है। लिखते हुए आप चाहते हैं कि यहाँ से ऑनवर्ड डाटा मेरा नेक्स्ट लाइन में आ जाए, सेल वही रहे लेकिन नेक्स्ट लाइन स्टार्ट हो जाए, तो उसके लिए हमने शॉर्टकट की पड़ी थी ऑल्ट और सेवन, ये प्रेस करने से नेक्स्ट लाइन स्टार्ट हो जाती है within a cell. Insert a bullet symbol into a cell, ये भी हमने डिस्कस किया था कि आपने sorry alt enter, alt enter press करने से लाइन ब्रेक इंसर्ट होती है, ऑल्ट एंटर प्रेस करने से लाइन ब्रेक इंसर्ट होगी, और सिंबल इंसर्ट करने के लिए जो शॉर्टकट की है वो ऑल्ट सेवन है। ये हमने डिस्कस की थी कि ऑल्ट सेवन से एक ब्लैक कलर का बुलेट लग जाएगा जब ऑल्ट सेवन प्रेस करके सेवन को रिलीज़ करेंगे। और सेवन आपने जो यूज़ करना है, जो राइट साइड पे न्यूमेरिक कीपैड होता है जिसमें नंबर्स लिखे होते हैं इस तरीके से बॉक्स के, के फॉर्मेट में, तो वहाँ पे जो सेवन है उसे हम प्रेस करेंगे तो उससे फिर बुलेट आ जाएगा। अगर इसके अलावा आपने कोई और बुलेट्स लगाने हैं और सिम्बल्स लगाने हैं तो उसमें फिर इंसर्ट के टैब में जाके सिम्बल्स की ऑप्शन थी, उस सिम्बल्स की ऑप्शन में काफ़ी ज़्यादा स्टाइल के बुलेट्स आप यूज़ कर सकते हैं, वो भी हमने डिस्कस कर लिया था। इसके साथ ही यहाँ पे आपकी बुक के अंदर जो बुलेट इंसर्ट करने की टेक्निक है वो तो यहाँ पे डिस्कस की गई है, और सिंबल इंसर्ट करने की टेक्निक इससे थोड़ा आगे डिस्कस की गई है, वो भी हम ही देख, अभी हम देख लेते हैं उसे भी। Insert cells, rows and columns. आपने रोज, कॉलम्स या इंडिविजुअल सेल्स किसी स्पेसिफिक प्लेस में इंसर्ट करने हैं तो उसकी ऑप्शंस क्या क्या हैं, ये भी डिटेल में डिस्कस हो चुकी हुई हैं। नेक्स्ट, ये सारी टेक्निक्स आपके सामने डिस्कस हुई हैं इमेज के थ्रू कि आप कैसे कॉलम, रोज़ या स्पेसिफिक सेल्स इंसर्ट कर सकते हैं। Deleting cells, rows and columns, ये भी हमने साथ ही डिस्कस किया था, जहाँ पे हमने इंसर्ट करना सीखा था, उसके बाद साथ ही हमने डिलीट करना भी सीख लिया था कि रोज़, कॉलम्स और सेल्स को डिलीट करना है तो उसकी क्या क्या टेक्निक्स अवेलेबल हैं। नेक्स्ट फॉर्मेटिंग डाटा, डाटा को फॉर्मेट करना, उसमें सबसे पहले उसने सेल बॉर्डर्स डिस्कस किए हुए हैं कि सेल को आप बॉर्डर्स कहाँ से लगा सकते हैं। सेल के इर्द गिर्द जो बाउंड्री है वो आप लगाना चाह रहे हैं स्पेसिफिक फॉर्मेट की, तो उसके लिए ये ऑप्शन उसने डिस्कस की हुई है। ये एक लंबी सी लिस्ट आपके सामने, इसे हमने डिटेल में डिस्कस किया था। इसमें डिफरेंट स्टाइल के बॉर्डर्स भी हैं, उसका लाइन कलर, लाइन का स्टाइल, ये सारी चीज़ें आप चेंज कर सकते हैं। नेक्स्ट है सेल कलरिंग। सेल का कलर आपने चेंज करना है तो उसके लिए ऑप्शन हमने डिस्कस की थी। ये देखिएगा होम टैब में फ़ॉन्ट के ही ग्रुप में ये जो बाल्टी से आपको बताया था बनी हुई है, इसका ऑब्जेक्टिव सेल के Background कलर को चेंज करना होता है। ये भी हमने डिस्कस कर लिया। उसके बाद टेक्स्ट कलरिंग, उसी फ़ॉन्ट कलर के साथ ही ये टेक्स्ट कलर की ऑप्शन अवेलेबल है। ये रेड कलर का आपको जो मार्क नज़र आ रहा है, होम टैब के फ़ॉन्ट ग्रुप में टेक्स्ट का जो कलर चेंज करने की ऑप्शन है वो अवेलेबल है, इसे हमने यूज़ कर लिया था। उसके बाद नेक्स्ट है टेक्स्ट अलाइनमेंट। इसमें अलाइनमेंट ग्रुप की जितनी ऑप्शन थी हमने सब डिस्कस कर ली हुई है लास्ट लेक्चर में। ये वाली आप लेफ्ट राइट अलाइनमेंट भी कर सकते हैं, टॉप बॉटम अलाइनमेंट भी कर सकते हैं। और इसी के अंदर हमने डिस्कस किया था इंडेंट को इंक्रीज़ करना और डिक्रीज़ करना, यानी लेफ्ट बॉर्डर से टेक्स्ट को थोड़ा आगे की तरफ मूव करना या फिर पीछे की तरफ लेके जाना, इसे इंडेंट इंक्रीज़ करना या इंडेंट डिक्रीज़ करना कहते हैं। और इसके साथ रोटेशन की ऑप्शन भी डिस्कस की थी हमने। ओरिएंटेशन आपने चेंज करनी है टेक्स्ट की, यानी विद इन सेल आपने टेक्स्ट की डायरेक्शन चेंज करनी है, उसकी ऑप्शंस। फिर उसके बाद मर्ज करने की ऑप्शन भी हमने डिस्कस कर ली थी, यानी इसी अलाइनमेंट के ग्रुप में ही ये सारी ऑप्शंस अवेलेबल हैं। <coughs> नेक्स्ट वन, ऐड और रिमूव आ शीट Background. ये ऑप्शन हमने अभी डिस्कस नहीं की कि शीट के अंदर आपने Background के तौर पे कोई इमेज इंसर्ट करना है तो वो कैसे करना है, इसको अभी देख लेते हैं हम, अभी साथ ही डिस्कस कर लेते हैं। <clears throat> इसमें हेडिंग के नीचे लिखा हुआ है sheet background is used for display purposes only and for display purpose only. इसको आप अंडरलाइन कर लीजिएगा, इस स्टेटमेंट को आप अंडरलाइन कर लें। A sheet background is use for display purpose only, कि जो Background, Background असल में होती क्या है, आप अपनी वर्कशीट पे काम कर रहे हैं और वर्कशीट का background by default white colour का होता है। हमने देखा कि शीट का जो Background है वो वाइट कलर का होता है। ये देखिएगा ये शीट है हमारे सामने ओपन है, सारा Background इसका वाइट कलर का है। आप इसके Background पे कोई इमेज लगा सकते हैं, कोई पिक्चर वगैरह लगा सकते हैं यहाँ पे। तो <coughs> बैक साइड पे जो इमेज लगेगा वो सिर्फ डिस्प्ले पर्पज़ के लिए होगा, प्रिंट में नहीं आएगा। अगर आप इस शीट का प्रिंट लेंगे तो बैक साइड पे जो आपने इमेज वगैरह लगाया होगा वो प्रिंट में नहीं आएगा, ये सिर्फ डिस्प्ले पर्पज़ के लिए होता है। ये बात यहाँ लिखी गई है। एंड इज़ नॉट प्रिंटेड, इसने क्लैरिफाई कर दिया कि ये प्रिंट में नहीं आएगा। अब शीट के background को ऐड करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा? Click the worksheet you want to add a background. सबसे पहले उस शीट को एक्टिव करेंगे, उस पर क्लिक कर देंगे जिसमें आपने background ऐड करना है। Next, click background within page setup group on the page layout tab. Page layout के नाम से जो टैब है उसके अंदर पेज सेटअप का एक ग्रुप होगा, उसमें फिर background के नाम से एक ऑप्शन है, उसे हम यूज़ करेंगे। <coughs> उसके बाद फिर डिज़ायर्ड पिक्चर जो है वो हम सेलेक्ट करके इंसर्ट कर देंगे। अब आते हैं शीट में, ये देखिएगा यहाँ पे उसने आपको इमेज दिखाया हुआ है, background के तौर पे ये एक इमेज लगा हुआ है। शीट में आते हैं तो उसने कहा था पेज लेआउट, पेज लेआउट में आ गए हम। ये आपके सामने स्क्रीन पे नज़र आ रहा होगा पेज लेआउट का टैब, इस पर क्लिक किया और क्लिक करने से ये पेज सेटअप का ग्रुप, पेज सेटअप का ग्रुप आपको नज़र आ रहा है। उसके साथ ही ऊपर background की ऑप्शन है। Choose a picture for your background and add some personality to your worksheet. <coughs> थोड़ा सा पर्सनल टच देने के लिए आप अपनी पसंद की कोई इमेज वगैरह पीछे लगा लें और फ्रंट पे आप रह के काम कर सकते हैं। डाटा वगैरह वैसे ही ऐड होगा, वैसी बॉर्डर्स वगैरह इंक्रीज डिक्रीज कर सकते हैं, रोज़ ऐड कर सकते हैं, रिमूव कर सकते हैं। बाकी सारा काम वैसे ही होगा, बस ये कि background जो है वो चेंज हो जाएगा और कोई फ़र्क नहीं आएगा। क्लिक किया तो हमारे सामने एक ये विंडो ओपन हो चुकी हुई है। यहाँ आपसे पूछ रहा है कि आप पिक्चर जो इंसर्ट करना चाह रहे हैं वो कहाँ से सिलेक्ट करेंगे, फ्रॉम अ फाइल या फिर online वेबसाइट से, या वन ड्राइव पे आपने वन ड्राइव online डाटा को स्टोर करने की एक ऑप्शन है जो माइक्रोसॉफ्ट वालों ने दी है। अगर आपने वहाँ अपना डाटा को स्टोर किया हुआ है, वहाँ से एक्सेस करना चाह रहे हैं तो ये थर्ड ऑप्शन है। फ्रॉम अ फाइल कर लेते हैं। फ्रॉम अ फाइल का मतलब हमारे कंप्यूटर में ही पड़ी हुई फाइल है जिसे हम यहाँ पे background के तौर पे लिख मेंशन करना चाह रहे हैं। सिलेक्ट किया। यहाँ अभी वैसे आ, मेरे सिस्टम में कोई ऐसी पिक्चर नहीं है। जी जी background हम ऐड करते हैं यहाँ से background वाली ऑप्शन में आके, तो पिक्चर हम सिलेक्ट कर रहे थे। यहाँ से पिक्चर देखते हैं फ्रॉम अ फाइल, इस पर मैं क्लिक कर रहा हूँ तो अभी मैंने इसमें एक पिक्चर सेव की है, सेव्ड पिक्चर्स, इस ऑप्शन पे आएंगे, मैं डबल क्लिक कर रहा हूँ। ये हमारे सामने एक इमेज है, इमेज वन के नाम से एक पिक्चर यहाँ पे सेव्ड है। इसे हम background के तौर पे लाना चाह रहे हैं तो इसे सेलेक्ट करके और ये नीचे इंसर्ट की ऑप्शन है, इंसर्ट की ऑप्शन, इस पर क्लिक कर देंगे तो ये देखिएगा ये background के तौर पे, वर्कशीट के background के तौर पे ये इमेज आ चुका हुआ है।
और ये इमेज अगर आप देखें तो रिपीट हो रहा है। इमेज का साइज़ चूँकि कम था, पूरी शीट पे पूरा नहीं आ सकता था, छोटा साइज़ था, इसलिए एक्सेल ने क्या किया, उसके बॉक्स बना के उसको रिपीट कर दिया। वहाँ पे भी शुरू में भी लगा दिया, फिर उसी को रिपीट कर दिया, उसी को रिपीट कर दिया, ऐसे रिपीटेडली ये सारे का सारा इमेज यहाँ पे आ रहा है। तो अगर आपके इमेज का साइज़, साइज़ से मुराद उसकी डायमेंशंस, उसकी वेट, उसकी हाइट जो है फ्रेम की, वो अगर ज़्यादा होगी तो पूरी शीट पे एक ही नज़र आएगा फिर आपको, यानी फ्रंट स्क्रीन पे नज़र आएगा, फिर नीचे जाके रिपीट होगा। अब इसको रिमूव करने के लिए, रिमूव करने के लिए आप देखिएगा पेज लेआउट में वही ऑप्शन जिसका नाम Background था, अब उसका नाम डिलीट Background हो चुका है। ये देखिएगा, इसी, इसी के ऊपर दोबारा क्लिक करने से ये इमेज रिमूव हो जाएगा। इस पर क्लिक किया तो ये रिमूव हो चुका है और आपकी शीट नॉर्मल कंडीशन में वापस आ गई है। तो इसके मुतालिक आपने याद रखना है कि शीट Background सिर्फ और सिर्फ देखने की हद तक इसका ताल्लुक है, ये प्रिंट में नहीं आएगा। अगर आप अपनी इस फाइल का प्रिंट लेंगे कंट्रोल पी करके, तो आपके पास जो प्रिंटर में प्रिंट आएगा वो सिर्फ डाटे का होगा, और डाटे के ऊपर आपने जो फॉर्मेट्स अप्लाई किए होंगे ये एज it is रहेंगे, एज it is print में आएंगे। Background पे जो पिक्चर है वो प्रिंट में नहीं आएगी। <coughs> नेक्स्ट एरिया की तरफ चलते हैं जी। नेक्स्ट टॉपिक ग्रिड लाइंस। इसको भी हमने थ्योरेटिकली डिस्कस किया है कि ग्रिड लाइंस क्या होती हैं। एक्सेल के अंदर जो ग्रिड लाइंस हैं वो क्या होती हैं हमने डिस्कस कर चुके हुए हैं कि आपकी वर्कशीट में सेल्स के इर्द गिर्द जो लाइंस लगी हुई हैं, डिम सी लाइंस लगी होती हैं, हर कॉलम, दो कॉलम के दरमियान, दो रोज़ के दरमियान लाइंस जो लगी हुई हैं, उन लाइंस को हम ग्रिड लाइंस कहते हैं। इसके मुतालिक भी कुछ ऑप्शंस अवेलेबल हैं आपकी एक्सेल की, एक्सेल के होम टैब के अंदर, तो वो हम देखते हैं कि उन ग्रिड लाइन्स से मुतालिक क्या क्या ऑप्शंस अवेलेबल हैं। इसके मुतालिक ये याद रखें कि ग्रिड लाइंस जो हैं ये शीट पे नज़र आ रही होती हैं, लेकिन बाय डिफ़ॉल्ट ये प्रिंट में नहीं आती। अगर आप अपने डॉक्यूमेंट को, फाइल को प्रिंट करेंगे तो ग्रिड लाइंस के बगैर आपकी फ़ाइल प्रिंट होगी, यानी वाइट पेज होगा और उस पर डाटा नज़र आ रहा होगा, और आपको वहाँ ये नहीं पता चलेगा ये एक जो आपने टेक्स्ट लिखी हुई है किस सेल में या दूसरी किस सेल में, बस वाइट पेज के ऊपर सारा कुछ लिखा हुआ नज़र आ रहा होगा। ग्रिड लाइंस बाय डिफ़ॉल्ट, यानी बाय डिफ़ॉल्ट का मतलब है स्टैंडर्ड सेटिंग जो पहले से है एक्सेल के अंदर, उसके हिसाब से ये प्रिंट में नहीं आती। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि ये प्रिंट में आएँ, जहाँ जहाँ ग्रिड लाइंस नज़र आ रही हैं वहाँ प्रिंट में पेज के ऊपर भी आएँ, तो आप इसको प्रिंट में ला सकते हैं। इसके ऑप्शंस देखते हैं। <coughs> पहले इसकी डेफिनेशन देख लेते हैं कि ये जो आपको बताया गया है ग्रिड लाइंस के मुतालिक क्या है। Grid lines are the faint lines that appear around cells in your worksheet. ये फेंट लाइट सी लाइंस हैं जो सेल के इर्द गिर्द नज़र आती हैं। To help you manage your work by distinguishing cells. ये अगर ग्रिड लाइंस नज़र आ रही होंगी आपको शीट के ऊपर तो फिर सेल को डिस्टिंग्विश करना, आइडेंटिफाई करना, अच्छा ये पहला सेल है, उसके बाद ये नेक्स्ट वाला सेल स्टार्ट हो रहा है, ये ज़रा आसान हो जाता है। अगर हम ग्रिड लाइंस को इनविजिबल कर दें तो सारी शीट आपको बिल्कुल वाइट कलर की नज़र आएगी, उससे फिर थोड़ा मुश्किल हो जाता है यूज़र के लिए अंडरस्टैंड करना कहाँ एक सेल ख़त्म हो रहा है दूसरा शुरू हो रहा है। कॉलम की हेडिंग्स, रो की हेडिंग्स को फिर देखना पड़ता है। तो ये नज़र आती रहें, इससे डाटा एंटर करना, एडिट वगैरह करना आसान होता है। नेक्स्ट लिखा हुआ है grid lines can be removed और reinstated by ticking और unticking view option under, under grid lines, grid lines, uh, in the sheet option of page layout. ये पेज लेआउट के टैब के अंदर ये ऑप्शन है, अभी हम इसको डिस्कस कर लेते हैं। <coughs> पहले नेक्स्ट लाइन पढ़ लेते हैं। Note that by default grid lines do not appear when printing, ये मैंने आपको बता दिया। टू शो, uh, और सब्सिक्वेंटली रिमूव, इनको शो करवाने के लिए या बाद में रिमूव करने के लिए आप क्या करेंगे, grid lines on the printed output tick और अनटिक प्रिंट ऑप्शन। अब ये दो पैराग्राफ्स में, इस पैराग्राफ में, इस पैराग्राफ में जो एक्सप्लेन किया गया उसे हम परफॉर्म करते हैं। पेज लेआउट टैब, ये नीचे इमेज में बना हुआ है पेज लेआउट टैब, ये देखिएगा। और उसमें राइट साइड पे अगर हम मूव करें राइट साइड पे, तो आपको ये शीट ऑप्शन के नाम से ये ग्रुप है एक शीट ऑप्शन के नाम से, उसमें ग्रिड लाइन का ये हेडिंग है। इस ग्रिड लाइन के हेडिंग के नीचे दो ऑप्शन है, व्यू और प्रिंट। इसको टिक भी कर सकते हैं, अनटिक भी कर सकते हैं। इसको हम वहीं जाके देखते हैं कि इनका ऑब्जेक्टिव क्या है। <coughs> जी, ये वर्कशीट पे आ गए हम, और उसमें ये पेज लेआउट का टैब, राइट साइड पे आते हैं। राइट साइड पे ये शीट ऑप्शंस के नाम से ग्रुप है, शीट ऑप्शंस का ग्रुप, और उसमें देखिएगा ग्रिड लाइंस और व्यू और प्रिंट की दो ऑप्शंस हैं जिसके साथ टिक मार्क करने के लिए ऑप्शन बनी हुई है, बॉक्स बना हुआ है। ये नीचे अगर आप देखें शीट में तो आपको यहाँ पे ग्रिड लाइंस नज़र आ रही हैं, ये फेंट सी लाइंस हैं, डिम लाइंस। ये प्रिंट में बाय डिफ़ॉल्ट नहीं आती, आप ला भी सकते हैं और बाद में इसे आप यानी इस ऑप्शन को ख़त्म भी कर सकते हैं। और शीट पे ये बाय डिफ़ॉल्ट नज़र आ रही होती हैं, आप यहाँ से इनको गायब भी कर सकते हैं और दोबारा से ला भी सकते हैं। इसके लिए हम आते हैं ग्रिड लाइन वाली ऑप्शन में। <coughs> शीट ऑप्शंस, और ऊपर देखिएगा ये ग्रिड लाइन की हेडिंग में व्यू जो है, व्यू के ऊपर बाय डिफ़ॉल्ट टिक लगा होता है। इसका मतलब क्या है कि हम अपनी शीट के अंदर ग्रिड लाइंस को व्यू करना चाह रहे हैं, व्यू करना चाह रहे हैं। अगर आप नीचे शीट के अंदर इनको, इसको व्यू ही नहीं करना चाह रहे हैं तो इसको अनटिक कर देंगे। ये देखिएगा मैं जैसे ही इसको अनटिक करूँगा तो नीचे आपको यहाँ पे ये ग्रिड लाइंस नज़र नहीं आएंगी।
व्यू पे मैंने जो टिक लगा हुआ है इसको अनटिक कर दिया। नीचे आए, ये सारी की सारी शीट अब आपको ब्लैंक वाइट शीट नज़र आएगी। ये देखिएगा बिल्कुल वाइट, इसमें कोई अब बॉर्डर वगैरह आपको नज़र नहीं आ रहा। ऑल्दो के बॉर्डर एग्जिस्ट कर रहे हैं, ये देखिएगा सेल आपको नज़र आ रहे हैं लेकिन बॉर्डर्स नज़र नहीं आ रहे उन लाइंस के गायब हो जाने की वजह से। अब हम दोबारा लाते हैं, हमें ग्रिड लाइंस चाहिए क्योंकि हम इतने एक्टिव नहीं हैं कि हम सेल्स के ऊपर इस तरीके से काम कर सकें, तो हम ग्रिड लाइंस को विजिबल कर लेते हैं। ये देखिएगा उसी व्यू के ऑप्शन पे दोबारा टिक कर देंगे। दोबारा टिक किया तो अब ये नीचे विजिबल हो चुकी हुई हैं। उसके बाद नीचे ऑप्शन है प्रिंट की, ये वाली प्रिंट के ऑप्शन को यूज़ करके आप क्या कर सकते हैं, जैसे ही हम इस ऑप्शन पे, अ, टिक करेंगे तो क्या होगा, ये, अ, जो ग्रिड लाइंस हैं ये प्रिंट में भी आपको नज़र आएंगी। अभी मैं अगर आपको प्रिंट प्रीव्यू दिखाऊं, ये देखिएगा प्रिंट वाली ऑप्शन अनटिक्ड है। अभी अगर हम इस डाटे का प्रिंट प्रीव्यू देखें तो देखते हैं कि ये प्रिंट में डाटा कैसे आता है। उसके लिए हमें जाना पड़ेगा प्रिंट, अ, प्रीव्यू में। मैं कंट्रोल पी प्रेस करूँगा, प्रिंट प्रीव्यू में चले जाएंगे जो कि बैक स्टेज व्यू में। <coughs> राइट साइड पे देखिए आपको उस डाटे का प्रीव्यू नज़र आ रहा है, ये देखें राइट साइड पे, लेकिन आपको यहाँ पे कोई बॉक्स वगैरह बने हुए सेल के बॉर्डर्स वगैरह नज़र नहीं आ रहे। ये बिल्कुल वाइट शीट के ऊपर डाटा प्रिंट होगा क्योंकि ग्रिड लाइंस हमने, अ, उसकी प्रिंट के ऑप्शन पर टिक अभी नहीं किया। तो वापस जाते हैं नॉर्मल शीट पे और यहाँ से हम इस प्रिंट के ऑप्शन पर टिक लगा देते हैं। ये जो ग्रिड लाइंस में प्रिंट के ऑप्शन है इस पर टिक कर रहा हूँ मैं। अब ये वाली, अ, ग्रिड लाइंस प्रिंटेड डॉक्यूमेंट के ऊपर भी प्रिंट होके आ जाएंगी। अब हम दोबारा से प्रिंट प्रीव्यू देखते हैं, कंट्रोल पी। अब ये देखिएगा आपको नज़र आ रहा है शीट के ऊपर कि आपका जो डाटा था उसके इर्द गिर्द जो लाइंस हैं वो आपको यहाँ पे नज़र आ रही हैं, अपीयर हो चुकी हैं। जिस एरिया में डाटा होगा, जिस एरिया में आपने डाटा एंटर किया होगा, सिर्फ उस एरिया की ग्रिड लाइंस प्रिंट होके आएंगी, बाकी सारा, अ, जो पेज है वो ब्लैंक ही होगा। <coughs> अगर हम राइट साइड पे भी कुछ डाटा एंटर कर दें, डाउनलोड भी कुछ डाटा एंटर कर दें, तो उस एरिया के अंदर जो ग्रिड लाइंस है वो भी आपको फिर प्रिंट में डाटा के साथ ही प्रिंट में भी नज़र आएंगी। इसको मैं स्केप कर रहा हूँ। अब ये जो ग्रिड लाइंस की ऑप्शन है इसको मैं अनटिक कर रहा हूँ, प्रिंट वाली ऑप्शन को अनटिक कर रहा हूँ ताकि प्रिंट में ये ना आए। उसके बाद नेक्स्ट, अ, बुक की तरफ आते हैं, देखते हैं वहाँ पे नेक्स्ट हेडिंग क्या अवेलेबल है। ये ग्रिड लाइन की ऑप्शन होगी। उसके बाद नेक्स्ट अंडरलाइनिंग, अंडरलाइनिंग की हेडिंग लिखी हुई है, ये भी हम डिस्कस कर चुके हुए हैं। अ, होम टैब के अंदर फ़ॉन्ट के ग्रुप में ये ऑप्शन डिस्कस हुई हुई है। अंडरलाइनिंग आप कैसे कर सकते हैं, अंडरलाइनिंग की, अ, ऑप्शन अवेलेबल है वहाँ पे, सिंगल अंडरलाइन, डबल अंडरलाइन, और फो-, फ़ॉन्ट का जो डायलॉग बॉक्स है फॉर्मेट सेल्स के नाम से जो ओपन होती है, एक बड़ी विंडो ओपन होती है, उसमें जाके भी हमने देखा था कि अंडरलाइनिंग के अंदर फर्दर ऑप्शन भी अवेलेबल हैं। उसके बाद टेक्स्ट को बोल्ड आपने कैसे करना है डिस्कस हो चुका हुआ है। इंडेंटेशन एंड ओरिएंटेशन, ये आ, ये दोनों ऑप्शन जो हैं वो अलाइनमेंट के ग्रुप में हमने डिस्कस किए हैं। इंडेंटेशन का मतलब लेफ्ट बॉर्डर से टेक्स्ट का जो गैप है वो आप बढ़ाना या कम करना चाहते हैं, उसे इंडेंटेशन ऑप्शन कहते हैं। और ओरिएंटेशन रोटेट करना, ये नीचे एक्सप्लेन किया हुआ है, इसको आप यहाँ से गो थ्रू कर सकते हैं। नोट्स में मैंने डिटेल में पढ़ लिया। ये देखिएगा, ये सारी वही चीज़ें एक्सप्लेन की गई हैं। उसके बाद है एडिटिंग डाटा। डाटा को एडिट करने के हवाले से पहली ऑप्शन है मर्ज सेल्स। सेल्स को आपने मर्ज कैसे करना है, इसकी भी जितनी ऑप्शंस थी अलाइनमेंट ग्रुप के अंदर वो हमने डिस्कस कर ली हुई है। मर्ज एंड सेंटर भी थी और मर्ज अक्रॉस की ऑप्शन भी थी, इसके अलावा मर्ज सिंपल मर्ज की ऑप्शन भी थी, फिर आखिरी चौथी ऑप्शन जो है वो अनमर्ज की थी। तो ये सारी ऑप्शन हमने डिस्कस कर ली या एक्सप्लेन किया गया इस इमेज के अंदर। Change the width of the column detail में डिस्कस हो चुका हुआ है। Next option change height of row, ये भी उसके साथ ही था। कॉलम की विड्थ और रो की हाइट, ये दोनों चीज़ें हमने डिस्कस कर ली थी, किस किस तरीके से आप इसको चेंज कर सकते हैं। <coughs> इसको आप साथ साथ टिक करते जाइए, जो मैं आपसे कह रहा हूँ कि हमने डिस्कस कर ली है नोट्स नोट्स के थ्रू, तो इन ऑप्शन को बुक में आप मार्क कर लें ताकि आपको क्लियर हो जाए ये हो चुकी हुई हैं। इसके अलावा बाकी जो ऑप्शंस बचेंगी वो हम साथ इंशाल्लाह डिस्कस करेंगे। फिर ये वो ऑप्शन है इंसर्ट अ सिंबल, जो मैंने पहले डिस्कस किया कि आप डिफरेंट तरह की सिंबल्स, अगर आप बुलेट की सिंबल की जो बाय डिफ़ॉल्ट आती है ऑल्ट एफ सेवन प्रेस करने से, उसके अलावा कोई और सिंबल इंसर्ट करना चाहें तो वो भी कर सकते हैं। इंसर्ट टैब में सिंबल की ऑप्शन को जाके यूज़ करेंगे तो उसके ज़रिए से आपके सामने इस तरीके से ये विंडो आ जाएगी, ये वाली ये विंडो आपके सामने आ जाएगी। इसमें ये डिफरेंट सिंबल्स वगैरह बने हुए हैं, वो आप यूज़ कर सकते हैं। डिटेल में इसको हमने डिस्कस कर लिया हुआ है। फाइंड और replace text and numbers on a worksheet, ये वाली ऑप्शन अभी हमने डिस्कस करनी है। फाइंड और रिप्लेस, एक्सेल की वर्कशीट के ऊपर डाटा जो पड़ा हुआ है, डाटा आपने एंटर किया हुआ है, उसमें से आप कुछ डाटा सर्च करना चाह रहे हैं। बहुत बड़ी शीट है, काफ़ी ज़्यादा डाटा है, मैनुअली सर्च करना ज़रा मुश्किल है, लोकेट करना डिफरेंट तरह की टेक्स्ट को। आप एक्सेल के अंदर फाइंड करने की ऑप्शन है, उसे यूज़ करके उसमें आप जो टेक्स्ट सर्च करना चाहते हैं वो आप वहाँ पे लिखेंगे, एक्सेल आपको बता देगा ये फलां सेल में, फलां सेल में, फलां सेल में ये डाटा अवेलेबल है। इसी तरीके से रिप्लेस भी कर सकते हैं। एक तरह के डाटे को दूसरे तरह के डाटे से आपने रिप्लेस करना है तो वो रिप्लेसमेंट भी कर सकते हैं। ये दोनों ऑप्शन इकट्ठे इंशाल्लाह हम डिस्कस करेंगे। पहले गो थ्रू कर लेते हैं और क्या क्या चीज़ें हमने पढ़ ली हुई हैं। व्यूइंग डाटा में शो और हाइड कॉलम और रोज़, ये भी डिटेल में डिस्कस हो चुका हुआ है। इसके डिफरेंट मेथड्स हमने पढ़े थे। कॉलम को डिफरेंट मेथड्स के थ्रू आप हाइड भी कर सकते हैं, अनहाइड भी। इसी तरीके से रो को भी कर सकते हैं। <coughs> ये भी याद रखिएगा कि सिंगल सेल हाइड नहीं हो सकता, या तो पूरा कॉलम हाइड होगा या पूरी रो हाइड होगी। सिंगल सेल को हाइड करने की ऑप्शन एक्सेल में नहीं है।
फ्रीज पेन्स, ये भी ऑप्शन डिस्कस हो चुकी है नोट्स के थ्रू, इसे भी आप मार्क कर लें। हेडिंग्स को आपने कैसे फिक्स करना है, टॉप साइड वाली जो रोज़ हैं या लेफ्ट वाले जो कॉलम्स हैं उसे आपने कैसे फ्रीज़ करना है, तो ये फ्रीज़ की ऑप्शन हमने पढ़ ली। उसके बाद स्प्लिटिंग पेन्स, शीट को आप डिफरेंट पोर्शन में डिवाइड कर सकते हैं ताकि डिफरेंट एरियाज़ को आप सेपरेटली स्क्रॉल कर सकें, और शीट में जो दूर पड़ा हुआ डाटा है उसे आप दूसरे डाटे के करीब करके एक ही वक्त में व्यू कर सकें। शीट के आप चार पोर्शन भी बना सकते हैं, दो हॉरिजॉन्टल भी बना सकते हैं, दो वर्टिकल भी बना सकते हैं। तो ये सारी ऑप्शन हमने डिटेल से डिस्कस कर ली हुई है। यहाँ जो लिखा हुआ है आपने साथ साथ बुक में जो डिटेल्स लिखी हुई है वो भी आपने गो थ्रू करनी है ताकि आपको ये मेमोराइज हो जाए चीज़ें इसमें जो एक्सप्लेन की गई हैं। हाइड वर्कशीट्स, वर्कशीट्स को आपने कैसे हाइड करना है, पीछे हमने पढ़ा कॉलम और रोज़ को हाइड करने के मेथड्स और यहाँ पे शीट को हाइड करने के मेथड्स। ये हमने नोट्स के थ्रू सारी चीज़ें इकट्ठी पढ़ी थी कि कॉलम रोज़ को कैसे हाइड करना है, उसके बाद वर्कशीट को, फिर वर्कबुक को। उसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन वही है <coughs> हाइड वर्कबुक्स, ये वाली, इसे भी हम डिस्कस कर चुके हुए हैं। कस्टम व्यूज़ की ऑप्शन भी डिस्कस हो गई हुई है कि एक्सेल के अंदर आप शीट को एक स्पेसिफिक व्यू में ला के उस व्यू को सेव कर लें ताकि आप उस व्यू को दोबारा से एक्सेस करना चाहें या उस व्यू में दोबारा से आना चाहें तो आप दोबारा से सारी सेटिंग हाइड अनहाइड वगैरह ना करना पड़े, बल्कि आप उस व्यू को जाके शो कर दें तो आपकी शीट दोबारा से उसी व्यू में आ जाएगी जो व्यू आपने सेव किया है। ये कस्टम व्यूज़ के ऑप्शन भी हमने डिटेल में डिस्कस कर ली हुई है। नेक्स्ट देखिएगा कॉपिंग एंड मूविंग डाटा, इससे ऑनवर्ड हमारे टॉपिक्स अभी यानी इस बुक में चैप्टर नंबर फाइव में डिस्कस होने वाले रहते हैं, इसको इंशाल्लाह हम फिर डिटेल में डिस्कस करेंगे। मूव और कॉपी शीट, ये ऑप्शन भी रहती है अभी। इसके अलावा फॉर्मेटिंग नंबर्स ऑनवर्ड, इससे ऑनवर्ड जितनी हेडिंग्स हैं वो इंशाल्लाह हम बुक से ही गो थ्रू करेंगे, यानी फाइंड एंड रिप्लेस की ऑप्शन, उसके बाद डाटा को कॉपी पेस्ट वगैरह करना और कट पेस्ट करना, और इससे ऑनवर्ड जितनी भी ऑप्शन हैं वो इंशाल्लाह हम बुक के थ्रू ही डिस्कस करेंगे। अब आपने हर लेक्चर के अंदर स्टडी टेक्स्ट को अपने पास रखना है, आ, कोशिश करें आपके पास हार्ड फॉर्म में जो बुक है वो आपके सामने हो। कुछ एक्स्ट्रा चीज़ें मैं आपको बताऊंगा, कुछ शॉर्टकट कीज़ वगैरह बताऊंगा, वो कुछ डिटेल्स बताऊंगा एक्स्ट्रा, वो आपने साथ साथ उसी के ऊपर मार्क करते जाना है, लिखते जाना है। इससे इससे क्या होगा, आपकी बुक में रेलिवेंट प्लेस पे ही सारी डिटेल्स आपको मिल जाएंगी, इससे रिवाइज़ करने में इंशाल्लाह आपको आसानी होगी। तो बुक को आपने संभाल के नहीं रखना है, बिल्कुल नया जैसे आपके पास स्टार्ट में वैसे ही एंड में रहे। बाज़ स्टूडेंट होते हैं ज़रा इसका ख्याल रखते हैं कि मैंने अपनी बुक को बिल्कुल न्यू नीट एंड क्लीन रखना है, तो इसकी कोशिश आपने नहीं करनी। आपने अपनी बुक के ऊपर नोट्स बनाने हैं। वो नोट्स आपको फिर at the end of session इंशाल्लाह जब आप रिवाइज़ करेंगे एग्ज़ाम के करीब जाके या आपके जो टेस्ट वगैरह होंगे कॉलेज के फाइनल, उसमें आपको इंशाल्लाह काफ़ी ज़्यादा हेल्प होगी। तो आप अपनी स्टडी टेक्स्ट हार्ड फॉर्म में अपने पास रखिएगा और ये लेक्चर वगैरह जैसे आप सुने, थोड़ी सी ऑप्शन कोई आप परफॉर्म करके मैं आपको बताऊं, उधर स्टॉप करने के बाद फिर आप परफॉर्म करें, फिर आप नेक्स्ट पार्ट लेक्चर का सुनें। इस तरीके से साथ साथ परफॉर्म आप करते जाएंगे तो आपको चीज़ें मेमोराइज़ होती रहेंगी। अगर आप ये सोचेंगे कि मैं ये तो मुझे चीज़ें बड़ी आसान लग रही हैं, समझ आ रही हैं, मैं बाद में जो है ना इसको परफॉर्म जो है ना इसको बाद में परफॉर्म करूँगा, तो ये याद रखिएगा फिर ये चीज़ें आहिस्ता आहिस्ता ज़हन से जो है ना वो निकलती जाती हैं, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा ऑप्शन हैं, वो सारी इकट्ठी हो जाएंगी तो आपके लिए फिर उसको मेमोराइज़ करना थोड़ा मुश्किल हो जाएगा। साथ साथ परफॉर्म करेंगे तो कोई ज़्यादा मुश्किल बात नहीं है, जो चीज़ आपके हाथ से एक दफ़ा गुजर जाए वो मेमोराइज़ हो जाती है। तो ये आपको रिकमेंड करूँगा कि साथ साथ परफॉर्म करें और बुक के ऊपर नोट्स बनाएं। बेस्ट ऑफ लक, जज़ाकल्लाह।